सौ समस्याएं हो चाहें, लेकिन प्रेगनेंसी कंसीव करना बहुत सरल हो जाता है आज के उपाय से, आज की रेमेडी से, जो कि स्पेशल है आयुर्वेदा की, और फीमेल इनफर्टिलिटी के लिए ये एक वरदान से कम नहीं है। आशा करती हूँ कि ये वीडियो और ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही अमेजिंग और फ्रूटफुल होगी। नमस्कार, स्वागत है youtube saheli channel में। आज हम आयुर्वेदा स्पेशल एपिसोड में एक अमेजिंग आयुर्वेदिक रेमेडी के बारे में बात करने वाले हैं जो अनेकों इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम्स में हल देती है, समाधान देती है और प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर देती है। वो रेमेडी क्या है, उसका असर कैसा है, उसके बारे में बेसिक जानकारी की तासीर कैसी होती है, उसको लेने से क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, किन्हें लेना चाहिए किन्हें नहीं लेना चाहिए, रोज़ कैसे खाना है, पीरियड्स में खाना है या नहीं खाना है, सारी बातें हम आज के वीडियो में समझते हैं। फ्रेंड्स, हम आयुर्वेदा की एक अमेजिंग हर्ब जो कि shatavari है उसके बारे में आज जानने वाले हैं। प्रकृति में ये शीतल होती है, स्वाद में मधुर होती है। न्यूट्रिशन की अगर बात करें तो अपने आप में ये अमेजिंग है क्योंकि इसमें fertility विटामिन ई है, iron, calcium, vitamin C, manganese, potassium, fibre, protein, ऐसी सारी चीज़ें हैं, स्पेशली फॉलेट जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है हेल्दी प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए। तो न्यूट्रिशन भी ढेर सारा समेट कर लाती है shatavari हमारे लिए। पुरुषों को भी अलग-अलग कॉम्बिनेशन में shatavari दिया जाता है क्योंकि इससे नाइट फॉल की प्रॉब्लम भी सॉल्व होती है। और महिलाएं जो इनफर्टिलिटी फेस कर रही हैं, चाहे सेकेंडरी इनफर्टिलिटी हो या फिर आपको किसी भी रीज़न की वजह से पीसीओडी की कंडीशन में, थायराइड की कंडीशन में, एंडोमेट्रियोसिस की कंडीशन में, इन जनरल सारे रिपोर्ट्स अच्छे हैं लेकिन कंसीव नहीं हो रहा, तो ये गर्भ स्थापन कारक होती है, यानी कि गर्भधारण में हेल्प करती है shatavari. पीरियड रिगार्डिंग कोई भी इश्यूज हो, जैसे कि पीरियड्स में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, यूट्रस रिगार्डिंग इश्यूज हैं, सर्वाइकल म्यूकस अच्छे से नहीं बनता, ओव्यूलेशन समय से नहीं बनता, इन जनरल हार्मोनल इम्बैलेंस है, सभी कंडीशन में shatavari को यूज़ किया जा सकता है। इवन मीनोपॉज तक इसको आप यूज़ कर सकते हैं, हार्मोन्स कभी भी परेशान नहीं करेंगे। इसमें कोलेस्ट्रॉल यानी कि फैट बिल्कुल भी नहीं होता है और ये एंटीऑक्सीडेंट्स में बहुत ही हाई होती है, जिससे एग की क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है और कंसीव करना बहुत सरल हो जाता है। तो एग क्वालिटी इंप्रूव करना हो, अपनी मेडिकल कंडीशंस को इम्प्रूव करना हो, दोषों को दूर करना हो या प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ाने हो, ये कोई दवाई नहीं है। ये जिस तरीके से हम शाक, सब्जियां, अनाज, दालें पौधों से मिलती हैं, ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से shatavari भी एक प्लांट प्रोडक्ट है। इसको चूर्ण के रूप में, इसको जूस के रूप में, इसके टैबलेट्स भी मार्केट में आते हैं या फिर अलग-अलग कॉम्बिनेशंस जो आयुर्वेदिक मैं कई बार आपको सजेस्ट करती हूँ उनमें भी shatavari होती है, तो आप इसको अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। लीवर प्रॉब्लम्स, बहुत सारे लोगों को आज के समय में लीवर प्रॉब्लम है।
तो लीवर प्रॉब्लम है तो ये लीवर को भी ठीक करती है, उस कंडीशन में भी आप shatavari का इस्तेमाल कर सकते हैं। shatavari को कब खाना चाहिए? shatavari को आप अपने खाने के बाद में ले सकते हैं, दोपहर का खाना और रात के खाने के बाद में। इसका अगर चूर्ण है तो उसको शहद में मिला के भी ले सकते हैं, आधा आधा पोर्शन रखें, दो से तीन ग्राम, एक चौथाई चम्मच से भी शुरू कर सकते हैं shatavari चूर्ण का प्रयोग आप। इसके अलावा shatavari का रस अगर आपके पास है जो कि ऑर्गेनिक और शुद्ध होना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप देख सकते हैं ऑथेंटिक प्रोडक्ट्स को। तो इसको मिल्क में मिलाकर या पानी में मिलाकर आप ले सकते हैं। इनके टैबलेट्स भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन शुद्धता का विशेष ख्याल रखें। अब बात आती है कि क्या इसको पीरियड में लेना है, क्या इसको इम्प्लांटेशन डेज में लेना है। जी हाँ, आप इसे ले सकते हैं। इसका रेगुलर यूज़ आप दो से तीन महीने तक कर सकते हैं। जो एक समस्या आती है लोगों को shatavari यूज़ करने में, वो भी मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी, ताकि अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम है तो आप सतर्कता से इसको लें। कई लोग लहसुन प्याज के लिए भी एलर्जिक होते हैं, उनको लहसुन और प्याज से भी एलर्जी होती है, टमाटर, दही, चावल, ऐसी ऐसी चीज़ों से एलर्जी होती है जो हमारे कॉमन फूड आइटम हैं। तो अगर आप एलर्जिक हैं, आपको पहले से एलर्जी है, तो shatavari लेने से पहले आप थोड़ी टेस्ट कर लें, एक दो बार लेकर देख लें। अगर आपको एलर्जी है तो आप shatavari का प्रयोग ना करें। दूसरी बात, वज़न से रिलेटेड बहुत सारे सवाल, क्योंकि shatavari पे मैं आपको पहले भी कई इंफॉर्मेशन शेयर कर चुकी हूँ, तो बहुत सारे फॉलोअर्स के क्वेश्चन थे कि क्या shatavari से वज़न बढ़ता है। जी हाँ, shatavari हमारे बॉडी के अंदर वाटर रिटेंशन कराती है और shatavari लेने से वज़न बढ़ता है। तो ये चीज़ माइंड में ज़रूर रखें कि अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो shatavari का प्रयोग अपने डॉक्टर से पूछ कर करें, अपने जो भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर हैं, आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर हैं, उनसे पूछ कर करें। दूसरी बात कि shatavari सिंगल हब नहीं है जो कि दी जाती है आयुर्वेदा में, कॉम्बिनेशंस में भी दी जाती हैं, तो इनके कॉम्बिनेशंस को भी आप ट्राई कर सकते हैं। जैसे इसका बड़ा ही प्रचलित कॉम्बिनेशन है अश्वगंधा के साथ में, ये स्लीप डिसऑर्डर को, स्ट्रेस डिसऑर्डर को दूर करती है और जल्दी से jaldi pregnancy करने में बॉडी को ट्यून करती है। तो कॉम्बिनेशंस में भी आप इसको ले सकते हैं। shatavari बहुत ज़्यादा यूजफुल है और अगर एक सिंगल हर्ब कहें कि आयुर्वेदा में कौन सी एक ऐसी अकेली अमेजिंग हर्ब है जो इनफर्टिलिटी को दूर करती है, तो वो है shatavari. आप इसका ज़रूर प्रयोग करें। आशा करती हूँ आपको इसका ढेर सारा लाभ मिलेगा। Thanks for watching.